नमस्कार दोस्तों, आउसी की चैनल में आपका स्वागत है आज हम सिंगल करर का ये खुबसुरा सा डिजाइन बनाएंगे जिसे आप कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, स्टाल में, शॉल में, श्रग में, टॉप में, चाहे किसी भी मन्चा है प्रोजेक्ट में बना सकते इसे बनाने के लिए छे के मल्टिपल फंदे चाहिए तो चलिए हम डिजाइन बनाते हैं मैं इसके उपर ही रिजाइन बना रहे हूँ, आप इसे पहली लाइन समझे, पॉर्डर बनाने के बाद पहली लाइन में सभी फंदे सीधे बना लेंगे और रॉंग सैट से यानि दूसरी लाइन में सभी फंदे उल्टे तो लाइन बनाने के बाद तीसरी लाइन में ये डिजाइन पड़ेगा तो तीसरी लाइन में आप ध्यान देजेगा दो फंदा सीधा बन लेंगे उनको अपने तरफ लाइंगे और एक बार और सलाए मैं से लपित लेंगे अगला फंदा उल्टा फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे और एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे यानि तीन का एक कर लिया अगला फंदा उल्टा अब उनको पीछे करेंगे और एक बार सलाई में लपेट लेंगे और अगला फंदा सीधा इन्ही छे फंदों को हमें पूरी लाइन में दोराना है उनको अपनी तरफ करेंगे और एक बार सलाई मैसे लपेट के लाएंगे अगला फंदा उल्टा फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे और एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे तीन का एक का लिया अगला फंदा उल्टा अब उन दूसरे साइड में करेंगे और एक बार स्लाइम में ऐसे लपेट के वापस इधर ही लाएंगे अगला फंदा सीधा अब उन अपनी ओर करेंगे और एक बार स्लाइम में ऐसे लपेट लाएंगे यानि यहां पर देखें दोनों तरफ में चाली पड़ रहा है अगला फंदा उल्टा फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे और तीनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे अगला फंदा उल्टा अब हम उन दूसरी तरफ करेंगे और सलाई में एक बार लपेटेंगे यानि यहां हम जाले दे रहे हैं और अगला फंदा सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और एक बार सलाई में ऐसे लपेटेंगे यानि हम दूसरी तरफ भी चाली दे रहे हैं सीधे फंदे के दोनों तरफ हम जाली दे रहे हैं अगला फंदा उल्टा फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे और तीन का एक कर लिया यहाँ पर हमारा दो फंदा गट गया और सीधी फंदे के दोनों तरफ जाली देने से दो फंदा बढ़ रहा है अगला फंदा उल्टा फिर उन दूसरी तरफ करेंगे और सलाई में एक बार उन लपिट के ले जाएंगे अगला फंदा सीधा यहाँ पर जाली बनेगा अगला फंदा सीधा उन अपनी और करेंगे और एक बार और सलाई में लपेट के लाएंगे और अगला फंदा उल्टा इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे और यहां पे हम यहां पे हमने एक फंदा उल्टा बनाया है सीधा फंदा बनाने के बाद उन अपनी और करेंगे एक बार लपेट के लाएंगे एक फंदा उल्टा यानि अब यहाँ पे हम last में दू फंदा ही एक साथ लेके उल्टा बनाएंगे तीन फंदा नहीं लेंगे सिर्फ दू फंदा लेकर ही उल्टा बनाएंगे दो का एक करेंगे और last फंदा सीधा wrong side से सभी फंदे उल्टे बना लिये जाएंगे देखिए फ्रेंड्स यह जो जाली पड़ा है इसे हम इस तरह बुनेंगे ऐसे नहीं हमको बुनना है इसको back side से बुनना है यह जाली है इसको ऐसे बुन लेजे और जो दूसरी जाली पड़ रही है इसको हमको back side से बुनना है पांचवी लाइन में सभी फंदे सीधे बना लिये जाएंगे और छटी लाइन में सभी फंदे उल्टे यानि डिजाइन बनाने के बाद हमें दो लाइन प्लेन बनाना होगा सेवंध रो और फ्रंट साइड पहला फंदा सीधा फिर nhína अपनी ओर करेंगे औरम दो कूट साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बनाएंगे यहाँ पे हम सिर्फ दो फंदो को ही एक साथ लेंगे, तीन हमें नहीं लेंगे क्योंकि साइट में अगर हम तीन फंदे लेंगे तो डिजाइन डिस्टरब हो जाएगा इसलिए यहाँ पे सिर्फ दो फंदे लेंगे दो का एक या उल्टा बनाते हुए फिर एक फंदा उल्टा फिर उन दूसी तरफ ले जाएंगे और सलाई में एक बार लपेटेंगे और अगला फंदा सीधा फिर उन अपनी और लाएंगे और सलाई में एक बार उन लपेट के लाएंगे अगला फंदा उल्टा फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे अगला फंदा उल्टा फिर उन सलाई में दूसी तरफ ले जाएंगे और एक बार सलाई में लपेट लेंगे अगला फंदा सीधा फिर उन आगे लाएंगे और एक बार सलाए में उन लपेट के लाएंगे अगला फंदा उल्टा देखिए फ्रेंज यहां ध्यान दीजे यहां पे यह सीधा फंदा बना था और इसके दोनों तरफ यह जाली पड़ा है तो यहां पे हम इन ही तीन फंदों को एक साथ लेके एक उल्टा फंदा बनाएंगे इन तीन फंदों को एक साथ लेंगे एक उल्टा फंदा बना लेंगे अगला फंदा उल्टा अब उन दूसरी और करेंगे और उन सलाए में लपेट के लाएंगे देखें यहाँ पे हमने तीन फंदों को एक किया था तो यह बीच वाला फंदा है यह फंदा सीधा हो जाएगा और इसकी दोनों तरफ हमें जाली देना है तो यह हमने सलाई में ऐसे उन लपेट लिया है यानि यह जाली बन जाएगा अगला फंदा सीधा फिर उन आगे लाएंगे और एक बार और सलाई में लपेट के लाएंगे अगला फंदा उल्टा देखिए ये सीधा फंदा था और इसके दोनों तरफ जाली पड़ा था तो अब इन तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे दिजाइन वही है बस हमको जगह बदल गया है यहां पे जाली वाले जगह पे हमको डिजाइन डालना है ऐसे ही करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट करेंगे लास्ट फंदा सीधा और फिर रांग साथ से सभी फंदे उल्टे अब फिर यहां से हमारा पहला लाइन शुरू हो जाएगा यानि दो लाइन प्लेट बनाएंगे आगे से सीधा और रॉंग साथ से उल्टा और फिर अगले तीसरे लाइन में डिजाइन पड़ेगा यानि यह वाला डिजाइन पड़ेगा आठ लैन का यह रिपीटेद डिजाइन है और इन ही आठो लैनों को दोराते रहने से डिजाइन अपने आप बनता चला जाएगा देखें फ्रेंट डिजाइन बनके त्यार है सामने से यह ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रेंट डिजाइन आपके सामने है इसे आप अपने स्वेटर है बनाईए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेयर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है